My self Harsh Yadav, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं ICONic Nursing Academy में। आज हम बात करेंगे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के बारे में। मैंने आपको जस्ट प्रीवियस क्लास में कार्डियोवास्कुलर सिस्टम कंप्लीट इंट्रोडक्शन दे दिया था, आप वहां पर जाके देख सकते हैं। अभी हम बात करेंगे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम की जो मेन मेन जो हम लोगों ने छोड़ दी थी हेडलाइंस वगैरह, उनके बारे में दोबारा से रिपीट करेंगे। देखिए, यदि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम सोलह नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको ये सारी चीज़ें बतानी पड़ेगी जो मैं अभी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। हम नंबर से चलेंगे। मैंने आपको पिछली क्लास में एक्सप्लेन करा दिया था इंट्रोडक्शन ऑफ हार्ट के बारे में, आप वहाँ पर जाके इंट्रोडक्शन ऑफ हार्ट देख लीजिए और हार्ट से इंट्रोडक्शन से जो भी रिलेटेड आपको नोट्स थे वो वहाँ पर अवेलेबल है, आप उनको रिटर्न कर लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन से जस्ट नेक्स्ट क्लास की। यहाँ पर हम बात करेंगे external feature of heart के बारे में। External feature of heart, ठीक है, हार्ट के जो भी एक्सटर्नल फीचर है हम उनकी बात करेंगे। हार्ट के एक्सटर्नल फीचर में क्या क्या शामिल होता है? सबसे पहले शामिल होता है एपेक्स ऑफ हार्ट, दूसरा शामिल होता है बेस ऑफ हार्ट, इसके अलावा तीसरे पर एंटीरियर सरफेस और इंफीरियर सरफेस। ठीक है, ये चार मेन कंपोनेंट होते हैं जो हार्ट के एक्सटर्नल फीचर में हम सम्मिलित करते हैं। ठीक है, हम सबसे पहले बात करते हैं एपेक्स ऑफ हार्ट के बारे में। एपेक्स ऑफ हार्ट क्या होता है? सबसे पहले हम वर्ड के बारे में बात करते हैं कि एपेक्स क्या होता है। देखिए, ये एक त्रिभुज है, आप एपेक्स के बारे में समझिए, ये एक त्रिभुज है। त्रिभुज का सबसे जो नुकीला भाग होता है हम उसे क्या बोलते हैं? एपेक्स बोलते हैं। और जो सबसे जो आधार बनाता है हम उसे क्या बोलते हैं? बेस बोलते हैं। ठीक इसी प्रकार से मान लीजिए ये कोई पहाड़ है, पहाड़ का सबसे जो शिखर होता है, चोटी होती है, हम उसे क्या बोलते हैं? एपेक्स बोलते हैं। और जो उसका तल होता है हम उसे क्या बोलते हैं? बेस बोलते हैं। ठीक है, सेम टू सेम कंडीशन यहाँ पे हार्ट की भी साथ भी हो यही होती है। हार्ट के अंदर मान लीजिए आपका हार्ट है, हार्ट के अंदर जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है, यदि आपको नहीं पता है लेफ्ट वेंट्रिकल क्या होता है, राइट वेंट्रिकल क्या होता है, तो जस्ट आप पिछले वाली हमारी क्लास देख लीजिए, वहाँ पर मैंने कंप्लीट एक्सप्लेन किया था, तो आप वहाँ पर जाके देख लीजिए कि हार्ट का वेंट्रिकल कौन सा होता है, एट्रियम कौन सा होता है। तो जो हार्ट का ये वेंट्रिकल है, कौन सा वेंट्रिकल है स्टूडेंट्स? लेफ्ट वेंट्रिकल है। जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है हार्ट का, ठीक है, वो एपेक्स ऑफ हार्ट को बनाने का काम करता है। लेफ्ट वेंट्रिकल होता है हार्ट का, वो एपेक्स ऑफ हार्ट को बनाने का काम करता है। ठीक, अभी जस्ट ही पटना एम्स में जो प्रीवियस पटना एम्स थी दो हज़ार उन्नीस की, उसमें क्वेश्चन आया था, डायरेक्ट वन लाइन में क्वेश्चन आया था, apex of heart is made by, simple यही लाइन थी, apex of heart is made by, और वहां पर आंसर माना था लेफ्ट वेंट्रिकल। ठीक है, जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वो एपेक्स ऑफ हार्ट को बनाने का काम करता है। अब ये बात आती है एपेक्स ऑफ हार्ट होता कहाँ है, एग्जैक्ट सिचुएटेड कहाँ होता है। ठीक है, जो ये मिड स्टर्नल लाइन है, जो ये मिड स्टर्नल लाइन है, ये क्या हो गया, स्टर्नम है, ये स्टर्नम, और स्टर्नम के बीचों बीच से जो लाइन जाती है उसे हम क्या बोलते हैं, मिड, मध्य से, किसके मध्य से, स्टर्नम से, मिड स्टर्नल लाइन से नाइन सेंटीमीटर अवे, जो मिड स्टर्नल लाइन से वहां से तो कहते हैं नौ सेंटीमीटर दूर, और mid clavicle line, mid clavicle line, clavicle bone, clavicle bone के जस्ट बीचों बीच मिड पॉइंट से, मिड पॉइंट से फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस, ये दो रिब हो गई। हम रिब को कोस्टल भी बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये जो रिब के होते हैं ये कार्टिलेज, कोस्टल कार्टिलेज होते हैं, और हम रिब को कोस्टल भी बोलते हैं अपनी जो जनरल एनाटॉमी की भाषा है उसमें। इन दोनों के जो बीच में जो स्पेस होता है, दो रिब्स के बीच में, इसे बोलते हैं हम इंटरकोस्टल स्पेस। इंटर का मतलब होता है के मध्य। हम दो वस्तुओं की तुलना करें, मेरा ये हाथ है और मेरा ये हाथ है, ठीक है, इन दोनों बीच के अंदर यदि कोई बात हो रही है, ठीक है, तो ये क्या होगा, इंटर। यदि केवल और केवल मेरा हाथ है वो ही काम कर रहा है तो इंट्रा होगा, ठीक है। एक ग्रुप है वो काम कर रहा है तो हम इसे क्या बोलेंगे, ग्रुप कम्युनिकेशन बोलेंगे, ठीक है। और कंप्लीट एक स्ट्रक्चर या कॉलेज हो रहा है, ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर हो रहा है, हम उसे क्या बोलते हैं, ऑर्गेनाइजेशन कम्युनिकेशन। तो यहाँ पर क्या है, इंटरकोस्टल स्पेस, इंटर मतलब इन दो रिब के मध्य, कोस्टल का मतलब कार्ड जो रिब्स है इनके मध्य, और स्पेस मतलब एक खाली स्थान। तो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे यहाँ पे पाया जाता है एपेक्स ऑफ हार्ट बीट, जिसे हम बोलते हैं एपिकल हार्ट बीट, ठीक है। बच्चों के अंदर मोस्ट कॉमनली यही सुनने को मिलती है एपेक्स, यहीं से हम सबसे पहले बच्चों की हार्ट बीट सुनते हैं जो एक सौ बीस से एक सौ चालीस नॉर्मल होती है। अब मैं आपको बताता हूँ वापस से एपेक्स ऑफ हार्ट क्या है। जब भी आपके क्वेश्चन आए कि एपेक्स ऑफ हार्ट, ठीक है, आपको बताना है left ventricle apex of heart बनाता है, थोड़ा सा डाउनवर्ड होता है, फॉरवर्ड होता है, मतलब नीचे की ओर है, नीचे की ओर है और फॉरवर्ड मतलब आगे की तरफ है, ठीक है। मिड स्टर्नल लाइन से और मिड क्लेविकल लाइन से, मिड स्टर्नल लाइन से तो नौ सेंटीमीटर दूर है, ठीक है, ये तो नौ सेंटीमीटर दूर है, और मिड क्लेविकल लाइन से बीचों बीच यहाँ पर फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में एक पॉइंट पाया जाता है जहां पर अपन को हार्ट बीट सुनाई देती है, जो किसका पार्ट है, एपेक्स ऑफ हार्ट का ही पार्ट है। ये आपको जनरली एपेक्स ऑफ हार्ट के अंदर एक्सप्लेनेशन देना है। इसके बाद बेस ऑफ हार्ट की हम बात करते हैं। बेस ऑफ हार्ट होता है वो मोस्ट कॉमनली बनाया जाता है किसके द्वारा, देखो बेस ऑफ हार्ट बनाया जाता है किसके द्वारा, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम। मोस्ट कॉमन जहां पर बुक्स में दे रखा है वो लेफ्ट एट्रियम दे रखा है, बुक्स में लेफ्ट एट्रियम मोस्ट कॉमन दे रखा है, बेस ऑफ हार्ट बनाता है, ठीक है। थोड़ा बहुत भाग राइट एट्रियम का भी बेस ऑफ हार्ट बनाने का काम करता है। तो यदि आपके आता है बेस ऑफ हार्ट तो आपको बताना है राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम को बेस ऑफ हार्ट बनाता है। बेस ऑफ हार्ट कैसे, फॉर एग्जाम्पल ये हार्ट है, फॉर एग्जाम्पल ये Heart है, ये नीचे की नीचे की सरफेस है हमारी, ठीक है। यहाँ पर आके Heart ओब्लिक होता है, Heart तिरछा पाया जाता है, थोड़ा सा झुका हुआ पाया जाता है। अब Heart का जो ये वाला भाग है ये क्या है, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम, ये क्या करते हैं, ऐसे टिके रहते हैं, ठीक है। ये बेस ऑफ Heart बनाने का काम करते हैं। और जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वो बिल्कुल नुकीला होता है, ठीक है, जो अपेक्स ऑफ Heart बनाने का काम करता है। तो ऐसे होता है बेस ऑफ Heart और अपेक्स ऑफ Heart. आपको जो डायग्राम्स है वो इफेक्टिवली आपको जो नोट्स प्रोवाइड होंगे उनमें आपको और अच्छे से मिल जाएंगे, या फिर आप गूगल विकीपीडिया पे सर्च कर सकते हो, कंप्लीट डायग्राम आपको मिलेगा। ये हो सकता है जहाँ तक हो सके हम इस वीडियो के लास्ट के अंदर ये डायग्राम ऐड करने की कोशिश करेंगे। फिर हम बात करते हैं तीसरा external feature of Heart में, तो आता है anterior portion. Anterior portion of intercostal spaces, मतलब सामने की ओर Heart है, ये Heart है, इसके अंदर सामने की ओर क्या है, ये रिब्स है और रिब्स के बीच का स्पेस है और इनका कार्टिलेज है, इंटरकोस्टल कार्टिलेज है, स्टर्नम, ये सभी एंटीरियर पोर्शन ऑफ Heart को बनाने का काम करते हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ कौन कौन सी सरफेस एंटीरियर होती है, कौन सी पोस्टीरियर होती है, कौन सी सुपीरियर होती है। ये यहाँ पर मैं आपको जनरली बता रहा हूँ क्योंकि external feature of Heart में शामिल होती है। उसके अलावा इंफीरियर पोर्शन, इंफीरियर पोर्शन कौन बनाता है, ये Heart है, ठीक है, ये Heart है और ये इंफीरियर मतलब नीचे की ओर, इंफीरियर का मतलब क्या होता है नीचे, सुपीरियर का मतलब ऊपर। नीचे कहाँ पर टिका होता है, डायफ्राम के ऊपर। नीचे यहाँ पर डायफ्राम होता है, Heart के जस्ट नीचे क्या होता है, डायफ्राम होता है। तो इंफीरियर सरफेस ऑफ Heart क्या बनाएगी, डायफ्राम। अब मैं जनरली आपको वन लाइन में एक्सप्लेन करता हूँ। अपेक्स ऑफ Heart किसके द्वारा बना, लेफ्ट वेंट्रिकल के द्वारा बना। बेस ऑफ Heart किसके द्वारा बना, राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम के द्वारा बना, ठीक है। एंटीरियर पोर्शन ऑफ Heart किसके द्वारा बना, या फिर इंटरकोस्टल स्पेसेस वगैरह किसके द्वारा बने, मोस्ट कॉमनली एंटीरियर पोर्शन है सामने का है, रिब्स वगैरह ये सारी एंटीरियर पोर्शन में आ गई। लेकिन यदि एक जनरली बात हम बात करूँ क्या बनेगा, तो ये Heart है, ठीक है, ये सामने की ओर से कैसे दिखाई देगा, तो लगभग सारी स्ट्रक्चर आएगी, राइट एट्रियम भी आएगा, लेफ्ट एट्रियम भी आएगा, राइट वेंट्रिकल भी आएगा और लेफ्ट वेंट्रिकल भी आएगा, सामने की ओर से देखेंगे तो, ठीक है। फिर हम इंफीरियर पोर्शन की बात करें तो इंफीरियर पोर्शन Heart किसके द्वारा बना, डायफ्राम के द्वारा बना। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक सभी को क्लियर है? मुझे उम्मीद है यहाँ तक आप सभी को क्लियर नहीं है तो आप वीडियो को वापस पॉज कीजिए, स्टार्ट से देख सकते हैं। अब हम बात करते हैं Heart की external फीचर हो चुके हैं, अब हम बात करते हैं Heart के internal फीचर्स की बात करते हैं।
देखिए Heart के internal फीचर की बात करें, मतलब अब Heart के अंदर क्या है, हमने बात करा बाहर की तरफ क्या क्या है, मतलब बाहर की तरफ Heart कैसे काम करता है। अब हम बात करते हैं internal फीचर। अभी इसके आगे आपको लेयर्स बताएंगे, वॉल्स बताएंगे, वॉल ऑफ Heart के बारे में बताएंगे, कंप्लीट चैम्बर बताएंगे, वो आपको अलग अलग से वीडियो बना के वो भी आपको बताया जाएगा। फिलहाल आप बात कीजिए internal feature of Heart क्या होता है, ठीक है। ये एक जस्ट कॉमनली मान लीजिए अपना ह्यूमन Heart है, मैंने चौकोर बनाया है, फिस्ट आकृति का होता है। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं राइट पोर्शन की और फिर हम बात करते हैं लेफ्ट पोर्शन, ठीक है। ये राइट पोर्शन है, ये लेफ्ट पोर्शन है, ठीक है। ये भी राइट पोर्शन है, ये भी लेफ्ट पोर्शन है, सिंपल सी बात है, ठीक है। राइट साइड होता है वो डीऑक्सीजनेटेड होता है और जो लेफ्ट साइड में होता है वो ऑक्सीजनेटेड होता है। मतलब यहाँ पर शुद्ध ब्लड पाया जाता है और यहाँ पर अशुद्ध ब्लड पाया जाता है। मतलब इस ब्लड के अंदर जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होता है और इसमें ऑक्सीजन ज़्यादा प्रेजेंस में पाई जाती है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम internal सरफेस की बात करते हैं। यदि आपके क्वेश्चन में आता है एग्जाम के अंदर internal feature of heart explain कीजिए या फिर Heart को एक्सप्लेन कीजिए, आपको internal फीचर वहाँ पर एक्सप्लेन करने हैं, तो आप कैसे करेंगे? जो राइट वेंट्रिकल होता है, सॉरी राइट एट्रियम होता है, और जो राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल, ठीक है, ठीक है, लेफ्ट एट्रियम और ये क्या हो गया, लेफ्ट वेंट्रिकल हो गया, ठीक है। यदि मैं हिंदी में बात करूं, कुछ बच्चे अभी हिंदी मीडियम से इंग्लिश मीडियम में होंगे या फिर जीएनएम में होंगे, तो दायां आलिंद बायां आलिंद, दायां नीले और बायां नीले, हम इन्हें हिंदी में बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम, इन दोनों को अलग कौन करता है? ये दोनों सिंगल होते, सेम होते, इन दोनों को अलग कौन किया? ये एक लाइन ने की, एक स्पेस ने किया, ठीक है, या फिर एक स्ट्रक्चर ने इन्हें अलग किया। ये स्ट्रक्चर क्या होता है, देखिए दोनों आर्टरी एट्रियम एट्रियम के बीच में, ये भी एट्रियम है, ये भी एट्रियम है। मैंने बोला था दो के मध्य है तो हम क्या बोलेंगे, inter, inter atrial septum, sorry students intra आएगा यहाँ पे, इंट्रा आर्टेरियल सेप्टम बोलेंगे हम इसे, ठीक है, क्योंकि दो Heart है इनको अलग कर रहा है तो हम इंट्रा आर्टेरियल सेप्टम या फिर इंटर एट्रियल सेप्टम भी कहीं कहीं जगह लिखा होता है, तो हम इसे बोल सकते हैं। राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम दोनों अलग हुए किसके द्वारा, इंटर एट्रियल सेप्टम के द्वारा। ठीक उसी हिसाब से लेफ्ट और लेफ्ट, राइट और लेफ्ट, सॉरी राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल अलग हुए किसके द्वारा, इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम के द्वारा। मतलब जो राइट साइड है वो भी अलग हो गया और, और लेफ्ट साइड भी अलग हो गया। ये किसके द्वारा अलग हुए, हमने वहां पर क्या बोला? इंटर आर्टेरियल सेप्टम। क्यों बोला? क्योंकि आर्टरी आर्टरी को अलग करता है। यहाँ पर हम क्या बोलेंगे? इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। क्या बोलेंगे इस स्पेस को? इंटरवेंट्रिकुलर सेप्टम। यहाँ तक क्लियर है? मैं आपको और थोड़ा सा इजी वे में इसे बताने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए ये हार्ट है, होलोमस्कुलर ऑर्गन होता है, खोखला होता है, ठीक है। अब यहाँ पर हमें इसमें बताना है राइट साइड और लेफ्ट साइड। ये मैंने बीचों बीच एक लाइन खींच दी, मैंने इसे बोल दिया सेप्टम। क्या बोला? सेप्टम। इसने क्या किया, राइट और लेफ्ट साइड में दो चीजों को डिवाइड कर दिया, एक राइट साइड में डिवाइड कर दिया और एक लेफ्ट साइड में। तो मैंने क्या बोल दिया? सेप्टम बोल दिया, ठीक है। और यदि ये राइट और लेफ्ट साइड यदि एट्रियम है, ये एट्रियम है और ये वेंट्रिकल है, ठीक है। यदि एट्रियम और वेंट्रिकल को, सॉरी लेफ्ट साइड और राइट साइड में एट्रियम एट्रियम को अलग करता है तो हम इसे क्या बोलेंगे? इंटर आर्टेरियल सेप्टम। और यदि वेंट्रिकल वेंट्रिकल को अलग करता है तो हम इसे क्या बोलेंगे? इंटर वेंट्रिकल सेप्टम या वेंट्रिकुलर सेप्टम। क्लियर स्टूडेंट्स? अब हम इसके आगे बात करते हैं, यही इसी सेप्टम्स की बात करते हैं। अब यहां पर देखिए, यदि एट्रियम और वेंट्रिकल को अलग करता है तो हम इसे क्या बोलेंगे? Intra atrioventricular septum, atrioventricular septum. Left side अलग कर रहा है तो left atrioventricular septum, right side अलग करता है तो right ventricular arterial septum. Okay students, यहां तक क्लियर है आपका? यह मैंने आप सभी को इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ हार्ट के बारे में जनरल सी चीज़ बताई है। मैंने बताया है कि यदि हार्ट है, ठीक है, उसके अंदर दो चीज़ों को डिवाइड करेगा तो हम उसे सेप्टम बोलते हैं, दो स्ट्रक्चर को डिवाइड करता है तो सेप्टम बोलते हैं। यदि एट्रियम एट्रियम को डिवाइड कर रहा है तो इंट्रा एट्रियल सेप्टम बोलेंगे, और वेंट्रिकल वेंट्रिकल को डिवाइड करेगा तो हम इसे इंट्रा वेंट्रिकुलर सेप्टम बोलेंगे। क्योंकि राइट और लेफ्ट को डिवाइड कर रहा है तो राइट और लेफ्ट, ठीक है, intra arterial septum right side और लेफ्ट साइड को डिवाइड कर रहा है, ठीक है, और इसे हम क्या बोलेंगे? इंट्रा वेंट्रिकुलर सेप्टम बोलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैं केवल राइट और लेफ्ट ना लिख के मैं बोलूँ एट्रियम और वेंट्रिकल को जो अलग करेगा हम उसे क्या बोलेंगे? एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम। एट्रियम और वेंट्रिकल अलग कर रहा है, एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम, ठीक है। लेफ्ट साइड में होगा तो लेफ्ट एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम और राइट में होगा तो राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम। थोड़ा सा इसे लेंथी कर दिया है, आपको थोड़ा सा समझ में आया इसीलिए लेंथी किया है मैंने। अभी हम इसके आगे बात करते हैं, हार्ट के वाल्व वगैरह की बात करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ तक आपकी क्लियर हो गया, यहाँ तक कोई दिक्कत मेरे हिसाब से यहाँ तक कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए आपके।
ओके स्टूडेंट्स, अब हम यहाँ तक बात कर चुके हैं कि हार्ट के अंदर जो मेनली हम लोगों ने बात कर चुके हैं, कौन सा आर्टरी वेंट्रिकल सेप्टम होता है, कौन सा इंट्रा आर्टेरियल सेप्टम होता है। ये आप चाहे तो इस डायग्राम में और देख लीजिए। ये राइट एट्रियम है और ये लेफ्ट एट्रियम है, ठीक है। ये राइट वेंट्रिकल है और ये लेफ्ट वेंट्रिकल है। ये मैं यहाँ पर इसलिए ज़्यादा जोर दे रहा हूँ क्योंकि आगे आपके कंप्लीट काम आएगा। देखिए दोनों आर्टेरियल के बीच में है, दोनों एट्रियम के बीच में है तो इंट्रा एट्रियल सेप्टम हो गया, दोनों वेंट्रिकल बीच है तो इंट्रा वेंट्रिकुलर सेप्टम हो गया, ठीक है। एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में है तो हमने इसे क्या बोला, देखो राइट साइड में है right atrio atrium ventricular septum, मतलब राइट एट्रियम और वेंट्रिकुलर सेप्टम। लेफ्ट साइड में बोला left atrio ventricular septum. Okay students, clear है यहाँ तक। अब इसी के साथ यहाँ पर एक और स्ट्रक्चर पाई जाती है। देखो यदि हम जनरली बात करें स्ट्रक्चर की तो यहाँ पर एक ओरिफिस पाया जाता है। ओरिफिस को हम क्या बोलते हैं, छिद्र बोलते हैं, ठीक है। अपने जैसे मान लो कि कंप्लीट एक ना, नाला है मान लो, या फिर ये मान लो, देखो ये यहाँ से खोखला है, ठीक है। अब ये खोखला है इसलिए ये पेन इसके अंदर जा पाया, मतलब एक ओरिफिस है जहां से ब्लड राइट एट्रियम से लेफ्ट एट्रियम के अंदर अंदर, अंदर आता है, ठीक है। अब देखिए हम बात करते हैं, ये जो ओरिफिस होता है ये तीन कस्प से घिरा होता है, मतलब तीन दरवाजे होते हैं इसके अंदर, ठीक है। वो जब खुलते हैं तो ब्लड होता है वो राइट एट्रियम से यहाँ से पंप होता हुआ किसके अंदर आ जाता है, राइट वेंट्रिकल के अंदर आ जाता है, ठीक है। राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल में आ जाता है, किसके थ्रू आता है, एक ओरिफिस के थ्रू आता है, जिस ओरिफिस को हम क्या बोलते हैं, राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर ओरिफिस बोलते हैं, ओके। और इस ओरिफिस के ऊपर तीन कस्प लगे होते हैं जिसे हम वाल बोलते हैं, ठीक है। हम क्या बोलते हैं, वाल बोलते हैं। और चूंकि ये वाल किसके बीच में है, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में, तो राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल बोलेंगे। और इसे हम जनरल भाषा में क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, ट्राइकस्पिड वॉल। ट्राइकस्पिड क्यों बोला, क्योंकि इसके तीन कस्प होते हैं, ठीक है। अभी हम इधर चलेंगे तो इसमें बाइकस्प बोलेंगे, इधर ट्राइकस्प, ट्राइकस्पिड वाल बोल सकते हो। एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में है तो राइट राइट साइड में राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल भी बोल सकते हो, ठीक है। एक ओरिफिस है जिसके थ्रू ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर आता है, ठीक है। इसका काम क्या होता है, इस एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर ब्लड आ तो सकता है, लेकिन वेंट्रिकल से जब यहाँ से ब्लड पंप होगा ना पल्मोनरी आर्टरी के अंदर, तो उस टाइम पर ये कप्स क्या होता है, बंद हो जाते हैं, और जो भी ये ब्लड भरा हुआ है ये वापस एट्रियम में नहीं जाता, ये वेंट्रिकल में आ गया, यहाँ पर कैद हो गया। अब ये ब्लड ये पंप करेगा तब ये वापस ऊपर की ओर बैकवर्ड फ्लो नहीं होगा, ये वापस पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू बॉडी से बाहर मतलब कि लंग्स के लिए भेज दिया जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, अब ठीक इसी प्रकार से लेफ्ट साइड में लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में एक वाल होता है, क्योंकि एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में है तो हम इसके बोले क्या बोलेंगे, एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल। लेफ्ट साइड में तो क्या बोलेंगे, लेफ्ट एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल बोलेंगे, ठीक है। ये एक ओरिफिस होता है लेफ्ट साइड में, ठीक है, जिसके थ्रू ब्लड एट्रियम से वेंट्रिकल के अंदर आता है। यहाँ पर केवल दो ही कस्प पाए जाते हैं। कितने कस्प पाए जाते हैं, दो कस्प पाए जाते हैं, इसलिए हम इस वाल को बोलते हैं बाइकस्पिड वाल, बाइकस्पिड वॉल बोलते हैं, ठीक है। या फिर हम इसे दूसरे नाम से बोलते हैं मिट्रल वाल्व, दूसरे नाम से क्या बोलते हैं? मिट्रल वाल्व। जो एग्जाम में पूछा जाता है, डायरेक्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, वो ये नहीं पूछा जाता था एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व क्या होता है या फिर लेफ्ट एट्रियो क्या है। वहां पर पूछा जाता है tricuspid valve is situated between, tricuspid valve is situated between right side of heart, left side of heart, inter arterial septum, intraventricular septum, inter arterioventricular septum right side, inter arterioventricular septum left side. Direct ऐसे क्वेश्चन आता है, ठीक है, ऐसे ऑप्शन आते हैं। आपको क्या बना, बताना है, ट्राइकस्पिड वाल्व पाया जाता है राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के बीच में, और बाइकस्पिड पाया जाता है लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है, या के मध्य में। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ थे external feature of heart. अब इसी के साथ साथ हम, sorry, inferior internal feature of heart, अब इसी के साथ साथ हम chamber of heart के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं। ओके स्टूडेंट्स, देखिए ये क्या है, chamber of heart है। ये हार्ट का राइट चैम्बर है, ये लेफ्ट चैम्बर है, left atrium right atrium. Mainly यदि हम पूछे, यदि कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, जनरली सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, chamber of heart की संख्या कितनी होती है, तो मैं आपको बता दूं चार चैम्बर होते हैं, चार ही चैम्बर होते हैं। चैम्बर बोले तो हम अरे अपने टीचर बैठते हैं, ठीक है, हम चैम्बर को रूम भी बोल सकते हैं। चार कमरे होते हैं हार्ट के अंदर, ठीक है। हार्ट में कितने कैमरे होते हैं, कमरे होते हैं, चार कमरे होते हैं हार्ट में। पहला कमरा कौन सा, राइट एट्रियम का बुक है, दूसरा किसका, लेफ्ट एट्रियम का बुक है, तीसरा राइट वेंट्रिकल का बुक है, और चौथा किसका, लेफ्ट वेंट्रिकल का बुक है। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर देखो राइट एट्रियम होता है, ठीक है, ये क्या होता है, राइट एट्रियम के जो अपर या सुपीरियर भाग होता है वहां से एक वेन आती है। देखो राइट साइड में डीऑक्सीजनेटेड ब्लड बहता है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा होती है, तो बॉडी से जो टिश्यूज होते हैं वहां पर कंप्लीट ब्लड सप्लाई होने के बाद वहां से एक वेन लेकर आती है। मैं आपको एक जनरली बता दूं, हार्ट की तरफ जो भी स्ट्रक्चर ब्लड लेकर आएगी हम उन्हें वेन बोलेंगे, और जो भी हार्ट से ब्लड लेकर जाएगी हम उन्हें आर्टरी बोलेंगे, ठीक है। यदि हार्ट से ब्लड बाहर जा रहा है तो आर्टरी होगी, ठीक है, यदि हार्ट की तरफ ब्लड आ रहा है तो वो वेन होगी। ओके स्टूडेंट्स, देखो सुपीरियर साइड में एक वेन ब्रेन से और ऊपर की जो स्ट्रक्चर वहां से सुपीरियर साइड से ब्लड लेकर आती है, तो हम उसे क्या बोलते हैं, सुपीरियर वेना केवा। और जस्ट ही राइट एट्रियम की डाउनवर्ड सरफेस से नीचे की मतलब कंप्लीट बॉडी से लिम्ब वगैरह से यहाँ से ब्लड लेकर आती है। सबसे बड़ी जो वेन होती है वेना केवा होती है, वो कौन सी होती है, इंफीरियर वेना केवा, जो कि डाउनवर्ड जो भी स्ट्रक्चर होती है वहां से ब्लड लेकर आती है, ठीक है। तो ये राइट एट्रियम के तल के अंदर, आधार बेस के अंदर पाई जाती है राइट एट्रियम के, और ये ऊपर वार्ड अपर वार्ड पाई जाती है, ठीक है। यहाँ पर एक ओरिफिस होता है जो मैंने आपको पहले बता चुका, इंट्रा आर्टरियोवेंट्रिकुलर इस वाल्व होता है, ठीक है। अब इधर देखो, ये हमने किसको बताया, राइट एट्रियम के बारे में बता दिया, ठीक है। राइट एट्रियम क्या होता है, राइट एट्रियम ब्लड जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो सिचुएट होता है राइट एट्रियम में। बॉडी से दो वेन या दो जो लार्ज आर्टरी जो वेन होती है वो ब्लड लेकर आती है, और वो किसके अंदर आती है, राइट एट्रियम में डालती है। सिंपल सा इतना सा काम है राइट एट्रियम का। इसके बाद अलावा हम बात करते हैं राइट वेंट्रिकल का। राइट वेंट्रिकल क्या करता है, जो यहाँ से कंप्लीट ब्लड आएगा इस ट्राइकस्पिड वाल्व के थ्रू, वो राइट वेंट्रिकल में आएगा, ठीक है। राइट वेंट्रिकल में ब्लड आएगा। अब राइट वेंट्रिकल क्या करता है, इस ब्लड को खुद नहीं रखेगा, वो पंप करेगा इस ब्लड को। और जैसे ये पंप करेगा, ये पल्मोनरी आर्टरी, ये पल्मोनरी आर्टरी है, इसके थ्रू ये ब्लड कहाँ पे जाएगा, लंग्स में जाएगा। मैं नीचे बता देता हूँ, यहाँ पर वैसे ऊपर कंप्लीट स्क्रीन में नहीं दिखेगा नहीं, ठीक है। यहाँ से चलो ठीक है, ऐसे बता देता हूँ। ये यहाँ से निकली और यहाँ पर लंग्स है, यहाँ पर क्या है, लंग्स है, ठीक है। अब लंग्स के अंदर पल्मोनरी आर्टरी ब्लड लेकर गई, क्योंकि यहाँ पर अब आप बोलोगे आर्टरी क्या होती है, आर्टरी क्यों बोला, आर्टरी तो ऑक्सीजनेटेड होती है। मैंने क्या बोला, हार्ट से यदि कोई भी स्ट्रक्चर निकलेगी तो हम उसे आर्टरी बोलेंगे। तो ये हार्ट के बाहर जा रही है, अंदर नहीं ला रही, बाहर जा रही है। आर्टरी उसे बोलेंगे जो हार्ट से बाहर लेकर जाएगी, भले से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही क्यों ना रखे। एकमात्र बॉडी की स्ट्रक्चर जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है, एकमात्र आर्टरी जिसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो कौन सी होती है, पल्मोनरी आर्टरी होती है। फुसफुसीय धमनी, हम जिसे हिंदी में आप लोगों ने ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, ठीक है। ये ब्लड लेकर जाएगी किसमें, लंग्स में। और लंग्स से ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है। ब्लड का प्यूरिफिकेशन कहाँ पे होता है, लंग्स में होता है। हार्ट में ब्लड का प्यूरिफिकेशन नहीं होता है, हार्ट में सिर्फ ब्लड का पंप होता है। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ से आया और यहाँ से ब्लड किसमें आ गया, लेफ्ट एट्रियम में आ गया। लंग्स से ब्लड किसमें आ गया, लेफ्ट एट्रियम में आ गया। क्योंकि एक वेन ब्लड लेकर आएगी तो इस वेन का नाम क्या बोला, लेफ्ट पल्मोनरी वेन बोला, ठीक है। ब्लड लेकर आई, किसमें लेकर आई, राइट एट्रियम में लेकर आई, लेफ्ट एट्रियम में लेकर आई, ठीक है। अब इस लेफ्ट एट्रियम के अंदर ब्लड आया। अब इस लेफ्ट एट्रियम के बारे में कुछ बात जान लीजिए। लेफ्ट एट्रियम होता है बेस ऑफ हार्ट बनाता है, mainly oxygenated blood first time किस में आएगा, लेफ्ट एट्रियम में आएगा। चार वेन लेकर आती है, लेफ्ट पल्मोनरी वेन बोलते हैं हम उन्हें। चार वेन लेकर आती है, दो तो राइट लंग से लेकर आएगी, दो लेफ्ट लंग से लेकर आएगी, ठीक है। ये ब्लड कंप्लीट का कंप्लीट एक ओरिफिस के थ्रू, जिसके हमने बोला मिट्रल वॉल्व बोला, उसके थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड को छोड़ेगी। अब लेफ्ट वेंट्रिकल क्या करेगा, लेफ्ट वेंट्रिकल क्या होता है, सबसे बड़ा भाग होता है हार्ट का, वो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है। ब्लड को पंप करने का काम करता है, एपेक्स ऑफ हार्ट बनाता है, ठीक है। ये ब्लड को पंप करेगा और ये जैसे ब्लड को पंप करेगा एओर्टा के थ्रू कंप्लीट बॉडी में वो ब्लड भेज दिया जाएगा, जो कि हम सिस्टमेटिक Circulation के अंदर हम आगे बढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक सब कुछ क्लियर है? यहाँ तक किसी को भी कोई कोई प्रॉब्लम? मैंने कंप्लीट एक जनरल सा रिव्यू बताऊं। राइट एट्रियम डीऑक्सीजनेटेड ब्लड रखता है, राइट साइड ऑफ हार्ट हमेशा डीऑक्सीजनेटेड रखेगी। सुपीरियर वेना के इंफीरियर वेना के बाद अगर ब्लड आया, राइट एट्रियम में भरा, राइट एट्रियम से ब्लड ट्राइकस्पिड वॉल्व के थ्रू राइट वेंट्रिकल में गया, राइट वेंट्रिकल से ब्लड पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू लंग्स में गया, लंग्स से ब्लड प्यूरिफाई होके लेफ्ट पल्मोनरी वेन के थ्रू किसके अंदर आया, लेफ्ट क्या पल्मोनरी वेन बोल दो सिंपल सी, पल्मोनरी वेन के थ्रू ब्लड किसमें आ गया, लेफ्ट एट्रियम आएगा। लेफ्ट एट्रियम से ब्लड बाइकस्पिड वाल्व के थ्रू लेफ्ट वेंट्रिकल में आया, लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड को पंप किया और किसके अंदर डाल दिया, अरोटा के अंदर डाल दिया, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक क्लियर है आप सभी को? यदि इसके अंदर कोई भी डाउट हो तो आप मुझे बता सकते हैं यहाँ पे। ओके स्टूडेंट्स, अब देखो यहाँ पर हम बात करते हैं जनरली क्या होता है, ये वैसे तो पूछा नहीं जाता, लेकिन अभी अभी जस्ट ही जो नोट से 2020 लगी है उसकी जो सेकंड पारी थी वहाँ पर क्वेश्चन आया था कि chamber of heart, जो हार्ट के चैम्बर होता है, right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle, ठीक है, तो वहाँ पर पर्टिकुलर जो pressure पूछ लिया गया कि कितने pressure होता है, ठीक है, राइट साइड में कितना pressure होता है, लेफ्ट साइड में कितना pressure होता है। ये जनरली आपके कॉलेज में नहीं पढ़ाया जाता, लेकिन अब आपको आगे के लिए पढ़ना पड़ेगा क्योंकि अभी अभी जस्ट नॉर्थ साइड में क्वेश्चन आया। इससे जस्ट पहले भी 2017 में ये क्वेश्चन रायपुर एम्स के अंदर आ चुका है। देखिए जो राइट एट्रियम होता है, ये क्या है, राइट एट्रियम है, ठीक है। राइट एट्रियम में जो pressure होता है वो मैक्सिमम कितना होता है, जो राइट एट्रियम होता है उसमें मैक्सिमम pressure होता है, राइट एट्रियम में जो मैक्सिमम pressure होता है वो 5 से 7 एम एम ऑफ एच जी होता है, और जो मिनिमम pressure होता है वो 0 से 2 एम एम ऑफ एच जी होता है। राइट एट्रियम में जो मैक्सिमम pressure होता है वो तो कितना होता है, 5 से 7 एम एम ऑफ एच जी, और जो मिनिमम pressure होता है वो कितना होता है, 0 से 2 एम एम ऑफ एच जी। यदि आपको डायरेक्ट ऐसे भी याद नहीं होता है तो आप इसे सिंपल वे में याद कर लीजिए, 2 से 7 M M of H G right side में pressure होता है। 2 क्या मिनिमम याद रख लिया, 7 मैक्सिमम याद रख लिया, क्योंकि जो भी वैल्यू आएगी वो इनसे काफ़ी डिफरेंट आएगी। ओके, फिर हम बात करते हैं, ठीक है, फिर हम बात करते हैं लेफ्ट एट्रियम की। लेफ्ट एट्रियम में जो मैक्सिमम pressure होता है वो कितना होता है, जीरो सात से दस तो मैक्सिमम pressure होता है लेफ्ट एट्रियम में, ठीक है। और लेफ्ट एट्रियम में जो मिनिमम pressure होता है वो कितना होता है, 0 से 3 एम एम ऑफ एच जी। यदि आपको ऐसे वैल्यू याद नहीं हो रही है तो आप सिंपल से याद रख लीजिए, 3 से 7 M M of H G pressure होता है किसके अंदर, लेफ्ट एट्रियम में। ओके स्टूडेंट्स, अब यहाँ पर देखिए जो राइट वेंट्रिकल होता है, जो राइट वेंट्रिकल होता है उसमें pressure होता है मैक्सिमम तो होता है 25 एम एम ऑफ एच जी तक, और मिनिमम होता है वो होता है 8 एम एम ऑफ एच जी। आप सबने पढ़ा होगा पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी वेन का इनका pressure पढ़ा होगा, ठीक है, वो भी देख लीजिए। जो पल्मोनरी आर्टरी होती है, ठीक है, जो पल्मोनरी आर्टरी होता है उसका pressure कितना होता है, जनरली होता है 3 से 8 M M of H G pressure होता है, ठीक है। आप लोगों ने पढ़ा होगा सेंट्रल वीनस pressure भी पढ़ा होगा आप लोगों ने स्टूडेंट्स, वो भी नॉर्मल कितना होता है, 3 से 8 एम एम ऑफ एच जी होता है। जो सेंट्रल वीनस pressure होता है, ठीक है, वो जनरल कितना होता है, 3 से 8 एम एम ऑफ एच जी होता है। अभी जो नॉर्थ सेट एग्जाम लगी है, सारी कंबाइंड जो 15 एमसीओ की एग्जाम लगी है, उसमें फर्स्ट शिफ्ट में क्वेश्चन आया था सेंट्रल वीनस pressure नॉर्मल कितना होता है, 3 से 8 एम एम ऑफ एच जी होता है। और यदि M M of H two O की बात करूँ तो 5 से 10 एम एम ऑफ एच टू होता है। ओके स्टूडेंट, सीधा सीधा क्वेश्चन आया था, वहां पर राइट आंसर था 5 M M of H two O. Okay students, यहाँ पर pressure की बात हो गई। इसके अलावा मैंने लेफ्ट साइड का pressure बता दिया। जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसका pressure कितना होता है, एक सौ बीस बाई अस्सी M M of H G, एक सौ अस्सी, एक सौ बीस हाईएस्ट pressure होता है, अस्सी M M of H G lowest pressure होता है, ठीक है। इसके अलावा अरोटा, जो अरोटा वगैरह होता है, ठीक है, वहां पर pressure कितना होता है, एक सौ बीस M M of H G highest होता है और लोवेस्ट कितना होता है, अस्सी M M of H G. आप लोग बीपी चेक कराते हो, बीपी चेक कराते हो, आर्टरी में चेक कराते हो, तो ये क्या है, अरोटा भी एक आर्टरी है, तो आर्टरी का नॉर्मल pressure कितना हो गया, एक सौ बीस बाई अस्सी M M of H G normal pressure होता है, ठीक है। मैं आपको यदि दोबारा जनरल बताऊं, जो राइट एट्रियम होता है वहां पर pressure होता है दो से सात M M of H G, right ventricle में pressure होता है आठ से पच्चीस M M of H G, जो लेफ्ट एट्रियम होता है वहां पर pressure होता है तीन से सात M M of H G, और जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वहां पर pressure होता है अस्सी से बीस M M M of H G. आप कंप्लीट ये pressure अपनी नोटबुक्स में लिख लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। अब हम जस्ट नेक्स्ट जो क्लास है उसमें हम बताएंगे स्ट्रक्चर ऑफ Heart में पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम, क्योंकि कई स्टूडेंट्स को डाउट था कि एपिकार्डियम होती है Heart की बाहरी लेयर, पेराइटल पेरिकार्डियम होता है, पेरिकार्डियम कौन सी Heart की लेयर होती है, मायोकार्डियम क्या करती है, यहाँ तक कि एंडोकार्डियम क्या काम करती है, यहाँ के डिजीज के क्यों क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपकी मेंस एग्जाम में। तो जस्ट इससे जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा Layers of Heart, वहाँ पर मैं आपका सारे डाउट्स क्लियर होऊंगा। यहाँ तक आज मैंने जो पढ़ा है external feature of Heart, apex, base, anterior, inferior surface, वहाँ पर आपको पढ़ना है, कंप्लीट अपने नोट्स बनाने। इसके अलावा chamber of heart, valve of heart जो मैंने जनरली बताए हैं, अभी तक मैंने आपको कंप्लीट वाल्व नहीं बताए, मैं आपको बताऊंगा तीनों वाल्व कैसे बनते हैं, वाल्व के अंदर मसल्स कैसे इनको पकड़ के रखती है, कैसे वाल्व ओपन होते हैं, ये सब कुछ मैं आपको आगे बताऊंगा। इसके अलावा मैंने आपको बताया pressure of Heart, इसके अलावा मैंने आपको बताया राइट एट्रियम क्या होता है, लेफ्ट एट्रियम क्या होता है, राइट वेंट्रिकल क्या होता है, लेफ्ट वेंट्रिकल क्या होता है। ओके स्टूडेंट्स, यहाँ तक के लिए मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। धन्यवाद।